प्रिक्ट वर्ल्ड वर्ल्ड विर्ड डॉक्तर काशिफ अनसारी के साथ मैं हूँ आपका मेजबान सुहेल खान और इस प्रिग्राम काफी असे से इंतजार किया जा रहा दार शी काफी खाई बन चुकी थी क्योंके लोग देखना चाहते थे लोग चानना चाहते थे बहुत कुछ पाकिस्तान के हावाले से और इस प्रिग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर काशिफ अनसारी किसी तारुस के महताज नहीं यकिनी तॉर पर आप उनकी योग्यों समय बीन पीपर भी देखते पाकिस्तान की शिकस्तान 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 की पाकिस्तान की शिकास की हुई सवाल कोछुछ समय न की बेतर यह होना चाहिए कि पाकिस्तान साथ-फर्विख़ां करने क्या घरता है पाकिस्तान टी-ट्विंटी खेखता रहे तो बेटर और उसके बाहर जब भी पाकिस्तान कोई चीज केलने की कोशिश करेगा तो यकीन उसी तरह के नाटाइज हमें देखने को मिलेंगे जो हमें कल सेंचुरिय टेस्ट को देखने को मिलेंगे जब अपने होम ग्राउंड पे तो सेंचुरिय में या डर्बिन में या जोबर्ग में क्या करने गए तैया आप एक मुल्क में किर्केट का कोई स्ट्रक्चर नाम की चीज ही नहीं तो आपका फाइदा जाने का हारने की क्या हुजा है भाई फेलिंग हो तो सौ ओवर की टीम है आपकी दोनों इनिंग्स मि टीम का क्या कि टीम टीम हुजा की किर्किट की जिस मुल्क के अंधर खर्केट सबस्के बड़ा मखब हो उस मुल्क की टीम सो ओवर के अंदर दो दफाए आउड़ो के आजा है बल्कि कोशिच होती चाहिए किसी दफाब आउड़ गाती है यखिए ग håग मैसा अधरिका चात आपको जलीर किया जा रहा है आप खुश हैं आपके अधेदारान अपने अपने आयाशियों में पड़े रहे थी कि उनको किरकेट से क्या लेना देना रही बड़ी गहरी बात आपने की कि कि क्या लेना देना और जब टीम जीती है तब यह सब चीज़ें छुप जाती है लेक जब पाकिस्तान की टीम पिछले साल चैंपिन्स टॉफिक जीती थी तो उन्हों ने बकाइदा इस चीज़ के उपर एतरास किया था और आवाज उठाई थी और लड़के पैसे अपने इनामात की रखूम अपने प्लाट अपने जनाब गाड़ियां यह वो अपने नाम आए और इस तरह से उन्होंने पकाइदा मुख खोल के अपनी बोलियां लगवाई थी और लोगों से उन्होंने इनामात वसूल किये थे और जब हारने की बात आई है जब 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 शिकस्त किसे मिदारी की बात आती है तो एक दुस्ते के ओपर जिब दारी का भोश डालक हैं उनके रोज मर्रा की जिन्दगी के मामुलाद के बारे में उनकी तालीम और तर्वियत के बारे में बाप को फिकर होती है एक सुबा घर से निकलता है रात तक रोटी रोजी कमा के लाता है ताके दो वकी इज़ती रोटी अच्छी तालीम और तर्वियत अपनी उलाद क जो जालमाना और दुश्मनाना सुलूप कर रखा है पिछले कई सालों से उसकी तारीख ने कभी कहीं साल में होती तारीख होती। मैं अगर इस मौदू को आगे लेके चलू तो यकीन मारीए घंटों गुजार दूँ आपको वो मिसाले में दूँ आपकी आपका दिल खून के आसो दोना चुरू हो जाए कि यार यह हमारा बोर्ट है ऐसा तो जिंबावे और कीनिया जापान का बोर्ट ना हो जो अमारी कीनि और बदमाशी की सबसे बड़ी मिसाल सर्फराद अहमद है सर्फराद अहमद से बड़ा पाकिस्तानी किर्कितर शायदी कमी हमने प्रोड्यूस किया हो सर्फराद अहमद से जादा मुर्ट से मुहपत करने वाला लड़का शायदी कोई कराची यह पाकिस्तान की सर्जमीं प उसका बुर्ड. सर्फराद नि कहाता मुझे कफ्तान मरा अू. सर्फराद में कहाता कि बचेस्पैचों की कफ्तानी दो. आपके पस कोई चारा ही नहीं ता. आप तो अचानक पता चला कि इस परे टाइम हो रहा है? आप अचानक रात ख़बर आई कि यूनुस रे रहा हो रहा है नहीं आपको पता है कि लाफ सetu चिहने जा पस brunch का किस वेड़ को कटान भनाना चानले बनाना क्य से बनाना करना आर क्यार करना मैंक की कांड करना करना फीसिक लीग और क्रशेयं के दूर करते होता है कि का भुक का तो कक्तार क। उसको देता है, रबर देता है, कुशन पढ़वाता है, किताब पढ़वाता है, सबक याद करवाता है, पिर भी निशता है ना, अचानक से घता तो नहीं पकड़ा जेता है, जाके इंजान देकर आजाओ, बोर्ड हमारा ये करता हुआ और चाप लड़का परफॉर्म ना करे तो बाप को क्या पोटता है, कि लड़के की पटाई करें और उसको उसको उस्वा करें, इसी तरह सफ्रास को अगर कप्तान नहीं बना था, सफ्रास के लिए सलाय नहीं थी, तो आप लड़कों को तैयार करके लाते हैं, आपको फिकर ही कोई निए, पाक्सान ने नाम मेरे प्यारे भाई, ये पचास साला तारीख है, कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाएं, बात आजिए बढ़ाओ, कोई और बात है कुकर हो, बुकलहट कर शिकार हुए पाक्सान के पोच्च, मिकी आर्थर, या उनका एक ड्रामा है अपने आपको बचाने के लिए, सिर्फ बादी है, यार इस आदमी के, इस आदमी के, यार फिर तपाने वाली बात है करते हो, बाई साथ, अगर इसके अंदर पाक्सान से मुहबत कहा आ गए, उसकी माँ पेला हुई थी यहां पर, उसके बाद बच्चे पलते हैं यहां पर, उसने तो जाकी किताब लिखनी है, अैमी के लोगे अजाता उसकी साथ जखने हुए, फसाद हुए, गंगे हुए, तखसीम की एक लाड़ी, गालट गोलोचे, तक सुनने में आई, उसको पाकिसान से एती मुहबत कब से हो गई, अगर उसको मुहबत होती न ठ्यारे भाई, तो वो पाकिस्तान में रहता, वो कि डोमेस्टिक किर्किट से लड़कों को निकाल के लाता, वो इन 11 लड़कों की तक्नीक को दुरूस करता, वो इन लड़कों को आस्टम बताता के किदर है, वो इन लड़कों को शॉट्पिच गेम छेलना सिखाता, वो इन लड़कों को बैटिंग प्रैक्टिस कराता, उसके पाद उसे नतायश की तवक्तो रखता है एक वक्त में गराची खिंग्स का भी कोच बना वाए पाकिसान का भी कोच बना वाए वहां से भी पैसे बटो रो और इसना बटोरलो के आँगा 2-3 साल तक नौकरी की फिकर भाओ यह वहां वाए उप्याव यार सुय्व नहीं अरे बैटिक नहीं आती नहीं आती है किसीनी इसे खानेकी कोशिशे भी नीए लेकिन एक ग्रांट-फ्लावर टाइब का लिगड़का जो लाथो की तंखा ले रहा है मेरे प्यारे भाई ये मुझे बताधो कि कॉम्प्रिहेंसिव गर्ज स्कूल की अंदर टीचर की तंखा कितनी है 15,000, 20,000, 25,000 या 30,000 उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव स्कूल के अब के जो प्रिंसिपल है उसका स्केजूल तो देख लो उसकी टीचर की मेहनत तो देख लो कि सुबह साथ बजे वोट के अपने कपड़ लाक रुपे लेता है तो किस बाद के पैसे लेता है या आप यह कह रहे हैं कि समाम जिम्मेदारी बोर्ट और स्टाफ की है क्रिकेटर्स और बेट्स्पिनों की तो भाई है नहीं कर प्यारों नहीं है लेकिन इनको कोई हद नहीं पहुंचता गालब मिलोच करने का अगर आ थाप किस हिस खड़े भाल गुमाता है सबको पता है ना ये खीर तो पहले दिन दुरूस की जाती है प्याले भाई ऐनी की कोछ बनाएए था नहीं ऐसे को निता हैं कि अधरे सिर्फ यूशली बनाई थी प्रिपल सेंचुरी बनाई थी फिर वही बात किने दो कोछिंग इन गी थी अज जब हारे हो तो कुबुल करो पिर मेरी कोछिंग साही दे आख को क्यों रहा है। कि यसी बाते करते हो तुमने भी वही बात करी लग लिया कि अगर वो ट्रिपल सेंचरी बनाई तो उसका ग्रेट लेकर चले गए आपके है अजर अजर अगर ग्रेट लेकर गए तो अपने उपर लो अजर आप अजर वादमी ये कि अगर अपने आपको बचाना है और एक ड्रामा किया रहा है पाकिसान ट्रिकेट में भाई साब ये लोग असरे मसला है अकाउंटेबिलिटी का अबड़ा धर्ड़ भाउस अकाउंटेबिलिटी से कौमें पढ़ती हैं और कौमें बिग्रती है सुरिल भाई आपसे ज़्यादा किर्केट को कोई भी सब्चता है आपसे ज़्यादा सब्चता है शायदी इस मेडिया की दुनिया में कोई हो जो किर्केट की जानकारी और सिस्टम की जानकारी को के ओपर उमूर रखता है किसी भी तन्जीम, किसी भी टीम, किसी भी मुल्क किसी भी दारे को चलाने के लिए अगर अकांट पे बुजिटिंग नहीं है तो फिर कुछ भी है अमरीका के सदर में अपसे एक साल पहले आने के छे महीं अब एक लॉप आस किया के तीन छे मुमालिक से हम तालुकात खतम करना है यहां की इमिग्रेंट्स और वीजे मीजे तारे कैंसल थीके दार खुना था ना पुरी दुन्या ने सुना ने उसके बास उसको एक डिस्ट्र कुडे की टॉपरी के ठीन रेंडाहु कोडे के टुबरी इसे कहते हैं ऐकांटेबिलेटी इसे कहते हैं जम्हुरियत और इसे कहते हैं अपनी अपनी बाउंडरी लाइन में रहके काम करने का एक तरीका जब आपके हैं अकाउंट इपलेटी ना है जब आपके हैं कोई कोई इतसावी अबल ना हो तो किर्कित बोर्ट का सरवरा अपनी मर्जी से एंडी भी अपॉइंट कर लेता है जो 25 लाग रुपे महीने की तरखा पे आ रहा साथ सेंचुरिय पे बैटे वे ते किसके अठे पे गहते किस खते वे किया काम कर रहे थे वहां पे तरकार का या फाकिस्ताना की कौर सी झान वारी on पार गुच्रावी साथ Wasn't Q है नहीं हा कुछा वाला तो जिसक्यूज सो ब sports के लिसटर वां याओ सोगार कि जब accountability कि civ को जाती ना इस तरह के सानिहां होते ही accountability अगर आफके सिस्टरम में होती तो ना तो ये coach की क्रोच की हिमत होती ही इस जबार इसकार करें ना इन्हरकों की मजार होती कि इस तरह के प्रेतों के short Rares केटे ना इस ना इस मीडिया की यही मजाल होती कि इसको उच्छालती बात मेरी यह है कि जब पाकिसान एशिया का भार्ग आ रहा था तो कौन सी कमेटी बैठी थी किसने सवाव किया था सरपरास को बुला के कमरे में किस शहजादे बंगलादेश के जब तीन निटे चार निटे गिर गई तो तुमने अगले बीसों के लिए बंगलादेश को ओपन फील्ड क्यों देनी कि तीन सवाव चरके चले गए तुम्हें नहीं आती कम्तारी तो यह रहा कागल लिखो इस तफ़ा घर जाओ लेकिन जब नहीं करोगे वो देखो मेरे प्यारे भाई आप रेडियो पे नाम कर जाए उसके बाद मुझे बंगू आनी चाहिए कपड़े फटे वे पैंके चले गाओ एक दिन जाओंगे वो माफ कर देगे दो दिन जाओंगे माफ कर देगे तीसी दिन तुम्हारे हाथ में कागस का तुपड़ा रखेंगे जिसमें लिखा होगा कल से काम पे मताईएगे यही होगा रहा है आपकी तीम इस से बुरा अचर कर रही है आपके मुलक का मुझे ग्राउंड में मुझे टूम्निमेंट्स में मुझे गेम्स में आपने कभी उनकी हाथ में कागस का तुपड़ा रखा ग्रेंट फ्लावर ने कौर सा गट्समें दिया आपको जो लाग नंबर वन डे में साथवा नंबर दुनिया की मतलब और तरीम टीमों में से एक है एक मैच विनर नहीं आपके पास एक सवारा है फरास के लिए फकॉल फरास के बड़ी आप बातें कर रहे हैं और आप कहते हैं कि मिधी आतर को हुटा दे और आपको कहना क्या है आपको कोचिंग कर सकते हैं पाकिसान टीम के कोच किसको होना चाहिए कि आपको कोच बनना चाहते हैं पाकिसान टीम के अच्या मुझे तो कोई कान नहीं, फराज में तो बेटा वहाई यहां पे चपातियां पका रहा हूं सुबह से, तो मैंने का चलो नौकरी पकड़ लेते हैं कोई, कोई दो-चार जालिया निकालता हूं तो आके नौकरी मिल जाए, ओ भाई फराज, मुस्यादा छीगर के दोयम खतम हुई, पूरे के पूरे इंग्लिस्तान के अंदर एक फसाद, तंगा, एक माशरे की तवाही का समय था, लोग उठके गए चर्चल के पास, विंस्टन चर्चल उस वक्त इंग्लिस्तान का वजीर आजम था, उससे पूछा, उससे कहा, चर्चल सहाब हर जगा ठाहिल आया ता कि क्या तुम्हारे मुल्क में अदालते काम कर रही है उसने जी-जी सर्फ अदालते काम कर रहे है, तो उसने का अच्छा, अबकालाग, चर्चल ने अपने वजीर और खुच चर्चल ने एक ही तरह से एक कानून को तोड़ा, अगले दिन वो लड़का जब वजीर वापस आया तो वोई सदा लेकि आया मेजिस्ट्रेट से जो चर्चल को सदा दी गई थी तो उसने इस बात को यकीन कर लिया कि अदालते काम कर रही थी दोनों ने गलत जगा गाड़ी पार्क करी दोनों को टिकेट मिला दोनों के चलान हुए दोनों के दोनों ने चलान मरे जजज ने कोई रियाज चर्चल के साथ नहीं की ना उसामादमी के साथ की चर्चल ने वापस आके सिगार पीना शुरू कर दिया और कहे दिया कि अब इस मुल्क को कुछ नहीं होगा जाओ जा करके तुम अपने अपने काम करो अगर इस मुल्क में अकाउंटेबिलिटी होती की सीबी के अंदर तो आज मैं और आप यहां ना होते आज हमारी टीम सेल्चोरियन में पाकिसान के परचम कर चुछ नहीं होते हैं जासरा फेस्बुक लाइव है तो कुछ सवालात भी आ रहे हैं उन्हें भी शामिल करते हैं सैम रसूल का सवाल है कि एहमद शेजाद का फ्यूचर आप क्या देखते हैं करेंज यह दुर्ञा है कि इसा लड़का लग रहा था हूप जो लग रहा था कि आगे जाके पाकिसान को लंबा सर्फ कर सकता है है अन्हाजाद वा शाहन मसूद हूँद हूप सबसेजाद का प्लेयर करने की फैक्ट्राइब एक होता ना जहां पे आप ट्रेश डालते हैं अपना ये कच्रा कच्रे की मशीन होती है जो कच्रे की मशीन में कच्रा डाल देते हैं तो उसी तरह से दूसी तरह कच्रा निकलता है तो उसी तरह का की मशीन का नाम है PCB हमारे हाँ सुहिभ मकसूद भी आए, एमद शहदाद भी आए, उमर अक्मल भी आए, तो फला भी आए, तो ढमकाना भी आए सब किस्था आइस्था आइस्था फेज आउट हो गए लेट आया तो हमें 152 से ही हो रहे है ना जब से पाकसान बनाई यह तो एक ट्रेंड है, हजार उपे हो जूए है क्योंकि फेक्टरी है PCB के पास, क्योंकि उपर इइंफरास्ट्रॉक्चर नहीं है उनके पास पर बाई मैं कहुंगा एकसाबी आमल नहीं है कोई पुर्साने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है सेलेक्टर से या कोज से के भाई, वज़ा बताओ, हमेश सजाक टूम से बाहर क्यों आई, वज़ा बताओ के उमर्टमन ने क्या तुर्ती की है, सब बाते दुरुस्त अपनी जगा हो सकता है, खराब खेला हो, हो सकता है कि परफॉर्मस ना भी हो, क्या आपके ख्याल में जदेजा क्या अपनी मां के पेट ने तीन सो रण बना के निकलाता? क्या विरात कोली ने अपनी पहली सालगेरा के पहली सालगेरा के मॉब्टे के उटपर ट्रिपल सेंच्णी नी को नाई थी, πά सो नहीं होता प्यारे भाई, बनाया जाता है, समार आ जाता है, मेरे प्यारे भाई विराद कोली हुआ चलो छोड़ो विराद कोली तो exceptional है आप युवराज सिंग का वर्ड कप याद करें युवराज सिंग ने कलब किर्किट लेवल की बॉलिंग की भी थी लेकिन जब वो धोनी के अंडर खेलने के लिए आया तो दुनिया के खतरनाक तरी लेक्टांड एक्स्पिनर बन गया जिस अब जदेजा अपनी जगे तलाश करता फिर रहा था डुमेस्टिक किर्किट के अंदर धोनी ने उसको अपने विंग्स के अंदर अपने परों के अंदर लिया जदेजा जाके तो उसको तीसरा टेस्ट मैच अस्टेरिया में जित्वा के आगया मेरे प्यारे भाई इसे कहते हैं लड़कों की पॉजिटिविटी पे काम करके उनकी नेगिटिविटी को खतम करना चलो अब बात चब निकली गई हैं तो वात विराद कोली की भी कर लेते हैं दुनिया का मुश्कित तरीब इन्सान किर्केट की दुनिया का विराद कोली सब्सक्राइब करें रिकार्ड इसके पैरों के नीचे होगे, क्योंकि ये दिमाग और दिल दोनों के साथ खेल रहा है, पॉइंट में यहां बनाना चाह रहा हूँ, कि जिस वक्त ये 12 टैटूज और एटिचूट लेकर के ग्रावन में उतरा था, अगर ये PCB के अंडर होता तो आज राद कोली नाम की चीज या तो बोटे की दुकान लगाए बैठी होती, या अफ़ा के कपड़े के कारोबार में हाथ बैठा रही होती, या दुनिया का टॉप बैट्स में ना होता, लेकिन चुके ये हिंदुस्तान में पैदा हुआ, चुके ये महिंदर सिंग दो नजर आया का, क्यूंके BCCI को किर्किट से प्यार है, तो BCB की तरह किर्किट और पाकिस्तान से नफरत नहीं है, सर एक और सवाल है, हसीब एहमद का, वो कहते हैं कि the same team won six T20s in a row, won the Tri-Series, Whitewash, Zimbabwe and Drone Series in England, आप फिर बियून पर क्रिटिसिम करी नहीं रहा, मैं तो स्टीम क तो तुम टीम ही 20 ओवर की हो, तो मैं हराना 20 ओवर में मुश्कियों कि उसकी वज़ा से एक तीज नित्रीजी सोहिब भाई, शायद आफ्रीजी सेंड्रोम, आज से 30 साल पहले एक बिमारी नित्रीजी से क्या है, शायद आफ्रीजी सेंड्रोम, तो उसके चकर में पूरा प आफ्रीजी सदियों में एक पैदा होता है, और आएंदर सदियों तक पैदा नहीं होगा, क्योंकि दुनिया क्रिकेट कर कोई बादशा है और था, तो वो शायद आफ्रीजी है, तो उस शायद आफ्रीजी सेंड्रोम ने लड़कों को बठाया, कि पहली गेम पे छंका मारन सेंडिस गेम में सेंक्जरी करनी है, और जनाब मैंने इसके इलावा कुछ करना ही नहीं, ये लड़कों को जो टेंप्रेमेंट और जो दिमागी उनको जो स्ट्रेंग दी गई, वो टोटल स्ट्रेंग भी सोवर की दी गई, पिछले तीस सालों में हमारे कौम ने वही किर्क है कि आठ्मी टीम है, टेस्स मैचों में आठ्मी टीम बन गए, खुदाया को मालो ना यार, आपने जो सिरीज ड्रॉ किये ना, वो 1-1 की सिरीज थी, आप दो टेस्स से जादा खेलता ही नहीं हो, आप खेलो 5 टेस्स पिर जीत के दिखाओ तो मालू मैं, फिर ड्रॉ करके द है कि आपकी सिरीज ही दो जो से जादा की नहीं रखते हो, भाई क्योंके उनको फिकर ही नहीं है ना, उनको बनाने नहीं है ना, उनको चिंता दिए क्रिकेट की, आप अपना फूं क्यों ख़ला रहे हो, आपकी पिछली बात को आगे बढ़ाऊंगा जो मैं कहा BCCI को क्रिक को बोलने से पहले, आप अपने किरिवानों में जादे हो, आपने बिलकुल सही के हाँ सोहल भाई, आपने साफ इसा दूरस बात की, आप घुलाम है BCCI और ICC के, आपके अंदर सलायत नहीं है अपनी बात को मनाने की, क्योंकि आपको क्रिकित से प्यारी नहीं है, आपको इ हारुन रशीद साफ को देखो रहा, 200 साल से बैठे है, वो जणाब आपने सुबाना मस्ता, पिछले 500 साल से वो आपनी बहीं पैटा है, उसके 500 साल तक और बैटा रहेगा, वही फाइल मगल में दबाके, हर चेर्में पीछे-मीचे जलता रहता है, उसे उसे भाई तो करता क सार, हारुन रशीद के अंदर ऐसा क्या है, कि वो हर साल डुमेस्टिक सिस्टम चेंज कर देते हैं, लेकिन फिर जो भी चैर्मान आता है, कहते हैं कि हारुन भाई बहुत सलायतमन आदमी, इनसे बहतर डुमेस्टिक रिकट कोई नी चला सकता, हारुन भाई काला जादू कर यह सोहल साब बहुत अच्छे हैं, शकल सूरत के भी बहुत अच्छे हैं, गुड लुकिंग है, जबर्दस परसनेलिटी है, कोट भी अच्छा पैना हुआ है, नोने चश्मा भी दूर लगाया हुआ है, आप ज़रा एक काम करो, इनको बॉलिवूड में आप कतरीना कैफ के बरावरे बठाने कि अकल से तुम इसके साथ फिलिव करो रहे हैं, होता है साह, हो सकता या नहीं हो सकता, करेगी कतरीना कैम इनके साथ काम, नहीं करेगी, लेकिन आप के मुल्क का वधिर आजम मुझ जैसे जाहिल को उठा करके PCP के दफ्तर में उतारेगा, और कहेगा आज चाहे मेरा नाम एजाज गॉट हो, चाहे जका अशरफ हो, चाहे नजम सेटी हो, चाहे रिचहरियार खान हो, चाहे अचान मामी हो, यह 25-30-40 साल से चला आ रहा है, जब मैं वजीर आदम से हटूँगा, तो जिसको मैंने बनाया था ना, वो भी पत्निकली से निकर जाएगा यह तो हुथा आप क्या काम, तो मेरे प्यारे भाई, बिला वजे बसना यह है, इस वजासे किरिकेट से कोई लगा हो, तो चाहे हो, चाहे हो, पाक बारत ड्रामा जो भी बहुत अर्स्के तक चला और इसका एंटी क्लाइमेक्स था वह हुआ है, जी जी, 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 बोल तो नताइज कभी भी आपकी मर्जी के नहीं आते, जब आप अपनी अपनी जाती तश्यीर और जाती रूनमाई के लिए मुल्क और कौम की फुर्बानी और उनके जजबात से खेलना शुरू कर देते हैं, तो पिर उसके नतीज़ा यह होता है, जो अब हुआ है, अगर M.O की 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 कामोनी हैसियत होती है, M.O.U. होता क्या, प्यारे माई हो, M.O.U. का मतलब है Memorandum of Understanding, Memorandum of Understanding का मतलब क्या है, चलिए आज थोड़ा से बात कर दे, मैं कुछ वकीर नहीं हूँ, लेकिन चुब के कारवबार करता हूँ तो मुझे इन तमान कामिनालोजी स्टे लेकिन मैं कोशिश कर दोता हूँ, कि मैं आपके बाग रहा हूँ, तो कि यार प्रीज से कैमो यू बना ले, तो हमें कैमो यू दो लाइने लिख लेते हैं कि आप I intend, Memorandum of Understanding का मैं, I intend to come for dinner at your house at 7.30 p.m. Inshallah, I intend, it has no legal boundaries, it has no legal commitments, it has no legal right for you to go in the court based on that document, ये बात अच्छी तरह स किया, आचा केस के लिए वकील के पास गया, वकील के पास जाग करके वकील ने का रहे हैं तो मस्टाई को यार अब तो आपको 20,40,40,70,000,000 दिलाएंगे BCCI से, हम ऐसे धोड़ी बैटे हैं, आप वकील को दो मिलिए डॉलर दे दिये, वकील ने का कोई मस्ला ही नहीं हम करा तो जब वकील के पास जाओगे दोस्तर कहना ही है कि मैंने आपकी करीमत करेंगे आप, आप ही केस दीच जाएंगे तो पहर आंगे सब लगी बाते हैं छोड़ेंगे उसको यार अचा सब एक और सवाल है कि कराची से आप ब्लॉंग करते हैं, कराची की क्रिकेट आपने दे माबाब और अल्ला के बाद अगर कोई इमान का हिस्सा है तो वो क्रिकेट है, अगर क्रिकेट है तो तुम हो, और क्रिकेट नहीं है तो तुम ली नहीं है, जिस दिन तुमने क्रिकेट को फॉर गरांटेट लिया, ये खेल तुम्हे उठा के इतनी दूर देगेगा, कि वहा को मिनत करनी है इमानदारी से मिनत करनी है सुबा शाद मिनत करनी है मानता हूं यार मानता हूं कि पिछले तीस बरसों में हमने जावेद लंगडा और नसीम काना और फैसल भोटा और ये बहरा वो लूला इस तरह के लड़के दिये कोई जावेद मियानाद नी दिया, कोई धायरभास नहीं दिया, कोई सलीम मलेक नहीं दिया, हमारी तवज्जों नहीं थी, हमारी तवज्जों थी किस तरह बीज को किरा दो, उधर जनाब भता ले लो, उधर से चालिज बंदर उड़ा दो, उधर शिया को लड़ा दो, उधर सुनी को लड़वादो, उदर डॉक्टर को मार दो, उदर किसी आलिम को मार दो, हमारी तवज्जव नहीं थी ना, तो इसलिए हमने किर्केट ग्राउं नहीं बनाए, आचा किर्केट ग्राउं जो थे उस पर अपने चाइना कटिंग कर दी, हमने क्या किया बास रो, तुम बना, ये भी हमने बड़ा जल्म किया, कराची वालों के साथ खासता पर कराची वालों ने जल्म किया, जिसके नतीजे में खेलने की जगाई नहीं है, जिसके नतीजे में लड़कों के अंदर खेलने की तड़पी पैदा नहीं हुई, जिसमें महोली नहीं बना, लेकिन अच्छा खेलते वे नज़रा है तो तीन पे क्यों नहीं आते हैं। इसलिए कि बापाराजम को भी अपनी आफस्टम का नहीं पता है। किसी भी लड़के को आफस्टम का नहीं पता भाई। आफस्टम क्या होती है अब समझे हो ना यारब। देखो जब लड़का खड़ा होता है खेलने के लिए तो अगर उसको अपनी आफस्टम का पता होता है तो फिर वो ये बात अच्छी तरह जानता है कि कौन सी गेन को मैंने अगले ख़दम पे खेलना है कौन सी गेन को पिछले ख़दम पे खेलना है कौन सी गेन को छोड़ना ह और कौन सी गेम को नहीं छोड़ना है ये वो basic concept है जो किसी भी batsman की कामियाभी और नाकामी की वज़ा बनता है हमारे हाँ batsman को जिसको आफस्टम का नहीं पता होता वो हर उस game को chase करते हैं कि जो आफस्टम की line में पढ़ रही होती है या उसको छोड़ रहे होते हैं जो आफस्टम के बाहर पढ़ रही होती है या शौटपिच होती है तो वो अपने style से केलते हैं बाबा राजम को दो slip और तीन slip की मौझूद की में बैटिंग करवाना खतरनाक है वंडे में दो तीन slip बहुत मुश्ट अगर पहले opener चल गया 10-12 ओवर तो फिर slip हट जाती है तो बाबा राजम के लिए बड़ा प्यारा मौका होता है कि अपने आपको पिश्ट चुरू के पांच शेओर में सेट करके फिर वो अपनी मर्जी से केलते हैं लेकिन फिर वही बात में कहुँए ग्रेंट फ्लावर ने लाखों करोडो रुपिया तो इस कौम से ले लिया लेकिन इन लड़कों को आफ स्टम तक ना सिखाई कि खटके है कहा हूँ अगर सिखा देते तो आज हमारी बातिंग का मस्ताहर हो जाता बात आप कर रहे हैं ग्रेंट फ्लावर की करा आप याद है तो जिस जमाने में वो कुद भी खेला करते थे तो एक वक्त में स्वीट शॉट खेलने की प्रैक्टिस वो यूनस कान के साथ किया करते थे ग्रेंट फ्लावर की तो अपनी क्रेटबरेटी यही थी ना मिस्बा उलहाख और यूनस हाम जैसे किर्किटर्स की मौजूदगी में क्या हमें वाकई ग्रेंट फ्लावर की जवर्वत है क्या अभी तक हम उस गुलामी से अपने आपको अजाद नहीं कर पाए जिसके लिए हमारे माबाप ने हमारे बाप दादा ने अपनी जाने कुर्बान की और सेटालिस में हमें मुल्क दिया इसलिए कि गोरी चम्री है तो वो बैठी रही कि हमारे सरों कर अब ग्रेंट फ्लावर जो बता रहा है बाबर पुट शो लेट फोट राइज है डूइट अब बापर बिचारे को तो अ अब भांबरी पे ग्रेट फ्लावर ने में बातों पर किया रहा है आसा औरा वैसा कर आसा खर्ना वैसा करा और हसा कर आसा करना हसा ली यह भी हमने देखा आपाद है इन जमाम की बात किया मोहमद यूसर्स मिस्वा तो यूरुसुल नहीं रिटार रहे हैं पुराने क्रेटिस की बात करें बड़े सब पाकिस्तान ट्रिकेट की टॉक पोस्ट में तो आना चाहते हैं अकेड़मी का कोच कोई नहीं बन चाहता है क्यों यार क्या खुब्सूरत आपे सवाल कर दिया दुफ्ती रख पर आप दिया मैं अदर कोई सवाल तो नहीं है अच्छा सुनिया मैं नवाब बोते हैं पाकि आप बताओ कौन कौन से हैं कोच नहीं तीन होगे तीन होगे तीन होगे तीन होगे तीन होगे पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान के बारे में बच्चा-बच्चा जाता है अच्छेर्मन चेर्मन कौन अच्छेर्मन पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान क बारे में बच्चा बच्चा जाता है आप से पूछेे कि किसी बच्चे से पूछें कि पाक्स्तान के आप कुदरती वसाहिए के मिनिस्टर के नाम मताइए बढ़ा बागयाद है, बुरी किया मतागों, इससे पूछे, कि आप आप सिंद के पिछले वजिर्याला रोते हैं, उन्हीं से पोछ लेते हैं कििस सुबह में आप रहते हैं तो वो आपको यकीनिं मताते कि मैं राजस्तान इत्या वजी रहती हो तो मतलब कहने का यह के इस तरह की नॉलिज है यहां पे लोगों की तो तो उस तरह से कहने का बश्चत ही है कि यह जो आपने सवाल किया है यह हमारा बहुत बड़ा आधिया है हमारे हाँ मैं आपको अब सजीदा नोट के उपर यह बात बता हूँ आज आप इस प्रोग्राम में बैटे वे हैं आज प्रोग्राम हुआ है उमेर सदा फार्मडेशन का ब्लड ड्राइफ केंपेन है कि जो इंशालला 1219 में हमें अभी हम 10,000 यूनिट डोनेशन के जमा करते हैं पर यह हमारा टार्गेट है 20,000 यूनिट अन्ट इंट उतावर या किसने मुझे को उधा दिया सिंध सेक्टरियेट के अंदर सिंध हकूमत के अंदर फेडरल हकूमत के अंदर या सरकारी सता के ओपर किया आए और यह कैंपेंग रण कीजिए और इसकी जिम्धारी हो ठाएगे चलिए हम और आप कराजी में थोड़ा सा और आगे बढ़त और सैकड़ो ताहिर शंसी उसने प्रोडीश कर दिये किसी ने उससे कहा नहीं था क्या या ताहिर शंसी बनाओ और लोगों को मेडिसीन प्रैटिस करना सिखा है थोड़ा सा वार आगे बढ़ते डॉक्टर साकेप के सिब्सपाल चलते चिलिन हास्पिटल चिलिन हास्पिट उनको तर्खा भी नहीं दी गई लेकिन अपनी मट्टी का फर्स समझ कर उन्होंने अपने ओपर फर्स समझ कर इन लोगों ने ये काम किया दी विज्री साहब के पार चले जाएए एसाइडियोटी में चले जाएएए आप जनाब बाक्नी भाई के पार चले जाएए आप जहां मर्जी जाये इकिमरान खान साथ को देखिए लेकिए किस ने कहा था शौपत खानम बनाने को सुबह चाम उस शक्स ने एक कर दिया है चौकर खानम का चंदा जमा करने पर हमारे हाँ किर्किट एक वाहिश चुरबा है कि जिसमें के पुराने किर्किटर्स की ये खुआश है या तो मैं चीफ स्रेक्टर बनूँ या मैं एड कोच बनूँ या मैं पीसी बी का सतर बनूँ इन तीम के इलावा मैं किसी चीज़ में हाथ नहीं डालूगा पाकिसान किर्किट जाए बार में मुझे इससे कोई घर्स नहींगे सिर्फ बैट के टीवी चैनलों के ओपर तरफिदे करूँगा मश्वरे दूँगा सोशल मेलिया पर आओंगा अपने नंबर बढ़ाओंग जब खाला अगर ओधा देंगे तब तो मैं जाकर रिवर्स सूनिंग सिखाऊंगा और रिवर्स स्आएमकप नहीं देंगे तो मेरी बना से हारे जाऑनियों PLAY दिख आ। N 대박 प्र पर ही तप trapped Six लिए लिए और देंगे तो झ्युक्त कर जाओंगा CHUS शुर्ण कर जाओंगाउ हूँ मुहिन खान को राशिद लटीफ को योनुस खान को कि जिन लोगों ने अपना खुन पसीना बगएर किसी ओदे के लिए कि जनाज चलो हम लड़कों को सिखाते हैं हम बना अब्दुलकादिर सहाब है कि उन्हों नड़कों के पर मेहनत करें लेकिन यह जो नामने हाथ किस स्विंग अफ सुल्टान और सुल्टान क्या है वो वो बने बैठे में वह पाकिस्तान के लावा हर एक को सुइंग सिखाते ह हरो के हरे पाकिस्तान में आगे वह कबोट का वाश्विंग पावडर फ़्مें ईयार खोदा को मानओ तुमें पाकिस्तान में कामोट् चाहक लेक थाwer तो तुम्हें अरफ पति बना तरुट. तुम इस मुल्क में और्दों को कमोट साफ करना सिखा रहे हैं, कि कपड़ों पर धबे कहते साफ करना, यह सिखा देता हूँ मैं तुम्हें, वह भाई, रिवर्ट सुएंग सिखा यार, जा दो वसी मखरम बना के दे यार, नहीं भाई, वह जी चीफ स्लेक्टर बनाओगा, मैं तो हूँगा, नहीं बनाओगा, तो मैं तो अग्रेजी कमेंटरी करूंगा, लाको रुपया कमाओगा, और दूसरे मुल्की चैरियत लेके वहीं बनाओगा, अच्छा सर, इंस्टाग्राम पे हमें ज्यादा लोग देख रहे हैं, फेस्बुकी बनिजबत और बहुत सा आगार कश्मीर की टीम होगी इंशाला, और मेरा खाल है दो साथ अग्रे सार 2019 में नहीं 2020 में, 2021 में एक टीम होगी आगार कश्मीर की इंशाला, और फैसलाबाद की, दोनों से एक आगार, इसी समार में आट करूंगा, तो चुछे आपको अच्छे लोग आपको fans देख रहे हर साल होती हो पिशावाजबी की खादवात यह जो लोगभी के तरह हम सब भी देखते हैं कि खामोशी ते अपना काम खुश्पूरूबी से कर रहे हैं जावेद आफरीदी एक सच्चा पाकिस्तानी है जिस वक्त पाकिस्तान टीम को 2010 का मैच फिकसिंग और स्पार्ट फिकसिंग का मसला हुआ था तो आपको ब्रॉडकस्टर्स और स्पांसर की कमिंग पड़ रहे थी जावेद आफरीदी में भूदा अपनी जैफ से पैसर डाला किरकेpt को स्पांसर किया शारजा में दुबाई में अभुदावी में और पाकिस्तान तीम को लेकर साथ अफरीका जिया अपना अपना प्राइण अपना टाइम अपनी दोलत अपना रुप्या लगा करके पाकिस् तो बात आई तो सबसे पहले जावध आफृदी ने अपनी टीम पृजावड़ जल्मी को लिया उसके बाद जब लड़कों के ट्रेनिंग और और ऐलंट हट स्कीम की बात आए तो पृजावध जल्मी का फॉर्मिला जावध आफृदी ने जिया ग्रास रूट लेवर पे काम करने की बात आई तो पिशावर जलमी सबसे आगे रही लेकिन जब PCP का सदर बनाने की बात आई तो जावेद आफरीदी को मक्कन में से बाल की तरह निकाल के बात आई चलिए और अच्छे सर हौकी में भी involvement है जावेद पाकिस्तानी है यार उसक यार अब आघै अपरीम सबसे की बाल के रहy आदियुए है जो पाकिस्तान से प्यार करने वाले की आथ है अब oynâu इस बार वो लेकर रहे हैं, माता कि वो पिक भी किया है, मैं दोर भी टीम के साथ होंगे, टैर्ट सैमी भी मौझूद है, बुड़ी बैलनस स्कॉर्ट निज़ा रहा है, जीत भी चुके हैं, फाइन्स भी किये चुकी है, फिशावर दर्मीर, और इस बार क्या असपेक्टेश पाकिस्तान स्कुर्ण बार क्या रहे हैं, बिलकुल आजशाओं पाकिस्तान सुपर लीग में स्रिफ पाकिस्तान के बाहर पाकिस्तान स्परण का कोई सुरी नहीं, बिलावजे की पाक डालके चलेंगे, रहाम सेटी साब ळामे बासटी है, निन दढका मैं पने लिया है को पाकस्तान आएगा वो पिसल केलेगा तो आजे से जादा वैसे ही आजे हैं अजय एक सवाल है आपका तालुग पिशावर जलमी से लेकिन दूसरी फ्रंचाइजेस रेटेड़ भी कुस कुस्क्षेशन आ रहे हैं क्योंग आप इतनी गहरी निगार रखते हैं तो प्रोग्राम को बाइंड भी करना है लेकिन हसी वहमत का एक सवाल है कि कोईटा ग्लेडियेटर कोई काम नहीं कर रहा है बलोचिस्तान में अगर दीगर फ्रंचाइजेस को देखते हैं देखिए अकेडमीज बनाना इन फ्रंचाइजेस का काम नहीं है अकेडमीज में पड़े लिखे समयधार कोचिस का रखना इन फ्रंचाइजेस का काम नहीं है लड़कों को अंडर 14, 16, 19 के लेवल पे ट्रेनिंग देना और फिजिकल फिटनेस पे काम करना फ्रंचाइजेस क काम नहीं है. फ्रेंचाइजीस का काम है कि जब इन लड़कों को निकार के सवार के सजा के तयार कर देए एकड़ों कर देए तो उनमें सजा के पिक करें अपने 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 उनए अलाके में की टीमों में शामिल करें. आप साला काम जो है वो फ्रेंचाइजिस कर ले, PCP बैट करके जनाब माँ पर चंचंचंगे ले, यह वही काम हो रहा है, आपने एक्सेक्ट वही काम किया, कि जनाब के PCP ने करना कराना कुछ नहीं है, जो करना फ्रेंचाइजिस ने करना है, तो भाई PCP डिजॉल्फ करो, इस मुल्क को PCP अपने पर चंचेजिस के हावाले करो, ताकि अल्ला खैर सल्ला गेम पता, यह यह है असल काम इसकी, जैसे, आखर में दिल तो नहीं चाहरा लेकिन आप बड़ा कीम्ती बच्ता है, इस तरह का सेसरा तो पहला आपके साथ चलता ही रहेगा, जिस तरह कीम्ती में का प्रोटी होती है, कभी भी नजर आ जाती है, तो मैंने देखा है, तो वाकिस्तान में चुके हर चीज अचानक होती है, तो मेरी नजर में जो ये करंट टीम है, इसमें ड्रेसिंग रूम में इतना खराब माहूर पैदा हो चुका है पिछले छे महीने, साथ महीने के अंदर, कि कोई भ जब इस चीज़ को अपने सर पे लेने को तयार नहीं होगा, अनलेस एंटिल के उसको धंकी दी जाए कि तुमारे घर का पानी बन कर देंगा, या तुमारे घर की बिजली बन कर देंगे, तुम कप्तान होगा, यह भी कर सकता है PCD, PCD कोई परो सुनों बाइजान, ऐसे जाए करतू, आप यह भी अजाए करता है, गोर से सुन लीज़े का भाई जान, एक बहुत खतरनाख खबर थोड़ी देर पहले मुझे मिली है, बहुत ही खतरनाख खबर है, और अल्ला मेरे मुह में खाक कि पाकिस्तान की टीम ने सेकंड इनिंग में कोई गरबर की है से कि पाकिस्तान की किर्केट के लड़कों ने खेले तो उसके उपर ICC Anti-Corruption की नजरे मुखतलिफ अंदास से, मुखतलिफ जावियों से पॉर्ड़ी अब पाकिस्तान की तो जावेद मियादाद वगार यूनस के कप्तानी में भी 10 क्रिकेट खेले तो पाकिस्तान की तो कुछ पर हात रखके युनस कान के खिलाफ बाते करना चुरू हो गई और पर युनस कान के कमरे से लेकर आए जावेद मियादा जब पहली वरतबाव में सब बयाती में कप्तान बने तो एक बायक और उसक्त भी हुआ क्या क्या गुद्धर करना तो बिल्कुल कुछ पर क्यूंके बाप नहीं आघर में पचास साल से और इसने बात कर गया तिन चार साधिया इस वक्त टीम में कोई ग्रूपिंग है बिल्कुल है इसलिए है पताते को मिता पाकिस्तान की टीम अब बड़े गोर से सुनना इस सवाब को जवाब को सुनना गोर से पाकिस्तान की टीम ना तो कभी ग्राउंड में मैच जीती है ना ग्राउंड में मैच खारी है पाकिस्तान की टीम हमेशा ड्रेसिंग रूम में जीती और ड्रेसिंग रूम से आ रही है जिस वक्त पाकिस्ता पाकिस्तान ने पहला गेम खेला था चैंपियंस टॉफी का हिंदुस्तान के खिलाफ और जही लखवार होके आया था वो चैंपियंस टॉफी के ड्रेसिंग रूम के माहोल ने एक नई इंस्पिरेशन पाकिस्तान टीम के अंदर ढाली थी जिसके नतीजे में पाकिस्तान 2017 की जीता था पिछले बारा महीने चैंपियंस टॉफी की ड्रेसिंग डूम के जो माहोल है वो इतिहाइ तकलीम थे परिशान को नई पिरान को ने इसकी बेसिक मचा है कोज की लेंगविज, कोज की बॉड़ी लेंगविज, कोज की डिक्टेटर शिप, कोज की इगो और कप्ट कि गयर पर्फार्मेंस गोर से सुनो, जिस टीम का कटतान पर्फार्म later नहीं करता वो इस टीम के अंदर वो अपनी इज़त को देता है, चाहे कितने ही अच्छे तुम कातान हो, modern day cricket में अगर तुम ने पर्फॉरमिस नहीं दी तो तुम चाहे रोई शर्मा हो चाहे सचिंट टंडोर कर हो चाहे तुम इसमित हो तुमारी कोई इज़त नहीं करेगा जब दोरो इनिक में जीरो पे तुम आउट होगे तो पाकिस्तान टीम का मसला यही है कि हम ड्रेसिंग रूम के महावन से हार रहें और हम जीते भी वहीं से हारते भी हैं अब आखर में किया लास्त क्योंगे कोई उसे पूछो शाह जेशन पूछ ले पूछाए अगर पाचे चली तो टीके नी मेरा तुमत यह है कि बद्दूआ करें कि यह खबर जो आई है यह खलत हो और पाकिस्तान की जो मौझूदा क्रिकेट की सुरते हाल है इसमें मेरी सेजेशन दे है बिल्कुल दो बातां ने करूँगा पहली की सर्फरास टी टुइनगी के कप्तान रहें और इसके अलावा हर पिसम की किर्केट को खर्बाद के ले इसलिए लिए कि वो खेल नहीं सकते है इसलिए कि वो ऐसा कप्तान नहीं के सकते है ये एक बात क्योंकि सर्फरास से बड़ा शेर सर्फरास से बड़ा बहादुर विकेट कीपर और खिलाडी शायदी हमने प्रोड्यूस किया हूँ मौहिन खान के बात मौनखान एक जमाने में थे और अब सर्फरास है ठीके नहीं सर्फरास कप्तानी का बोज भी उठा पा रहा है उसकी वज़ा से हमने एक बेतरी मैट्समेंट जाय कर दिया कप्तानी और टेस्टी कप्तानी और छोर दे आपके एकेड़िमी इस हाल ही पड़ी नहीं है, आपके आप सिर्फ तंखाय बाटने जाते हो, दस बजे सुबह चाय पीते हो, बारागे लच पर जाते हो, पांच बजे बेगम को शॉपिक पे ले जाते हो, रात में डिनर पार्ट के अटेंड करते हो, बीडिया अटेंड करत और अब यह सिल्सला जारी रहेगा, इंशाय अंदा भी, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े इविंट्स आ रहे हैं, पी-सल भी आ रही है, तो डॉक्टर काफिवन सारी का हम बहुत जादा शुक्री आदा करते हैं, और अपने फैंस का भी बहुत शुक्री आदा करते हैं, बहुत जादा आपने सवालात पूछें, जितने हमने पूछें जिनके नाम शामल नहीं हो सकें, उसे मादरत आइन आने वाले प्रोग्रामिस में आपके नाम भी शामल होंगे, अब इसी बात के साथ सुहिल खान आपसे अजादत देगा, अल्लह हरी के मारा है